Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, I D B I bank की ओर से जून क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है, जो कि आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, यहाँ पे स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स एक साथ पेश किया गया है। तो हम लोग पहले कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स को कवर करेंगे। करोड़ में नंबर्स दिए गए हैं। इनकम है सेवेंटी सेवन हंड्रेड सेवेंटी करोड़ का, पिछले क्वार्टर में seventy one hundred thirty three crore का और June twenty two quarter fifty eight hundred twenty eight crore का इनकम हुआ था, जो कि quarter on quarter year on year में इनकम में तेजी आया है। लेकिन expenses forty seven hundred thirty four crore का, पिछले क्वार्टर में forty six hundred twenty three crore का और June twenty two quarter में thirty seven hundred fifty six crore का यहाँ पे एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year की एक्सपेंसेस भी इंक्रीज किया। इसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है थ्री थाउजेंड थर्टी सिक्स करोड़ का, पिछले क्वार्टर में twenty five hundred seven crore का और जून ट्वेंटी टू क्वार्टर में टू थाउजेंड सेवेंटी टू करोड़ का यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तेजी है, ईयर ऑन ईयर में भी तेजी देखने को मिल रहा है। यहाँ पे गाइस कंपनी का अगर हम लोग इसके प्रोविजंस की बात करें तो इलेवन हंड्रेड नाइन्टी थ्री करोड़ का पे करना पड़ा, जबकि पिछले क्वार्टर में नाइन हंड्रेड एटी फाइव करोड़ का पे करना पड़ा था। पिछले क्वार्टर में नाइन हंड्रेड फिफ्टी एट करोड़ का प्रोविजंस पे करना पड़ा था, जो कि यहाँ प्रोविजंस बहुत ज़्यादा पे करना पड़ा है। इसके बाद यहाँ पे प्रॉफिट निकल के आया है, जो कि net profit for the period अगर देखिएगा तो जो कि गाइज यहाँ पे ट्वेल्व हंड्रेड थर्टी फोर करोड़ का है, पिछले क्वार्टर में ट्वेल्व हंड्रेड सिक्स करोड़ का और जून ट्वेंटी टू क्वार्टर में सेवन हंड्रेड सेवेंटी टू करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year, quarter on quarter में भी तेजी है, ईयर ऑन ईयर में भी तेजी है, लेकिन यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर में उतना अच्छा ग्रोथ नहीं कर पाया, जिसका रीजन है गाइस कंपनी का प्रोविजंस और टैक्स, जो कि टैक्स यहाँ पे अगर देखिएगा तो सिक्स हंड्रेड नाइन करोड़ का पे करना पड़ा, पिछले क्वार्टर से बहुत ज़्यादा टैक्सेस पे करना पड़ा, जिसके कारण प्रॉफिट्स में उतना अच्छा ग्रोथ नहीं कर पाई। अगर ई पी एस यहाँ पे देखा जाए तो one point one four rupees का है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एवरेज ग्रोथ है, ईयर ऑन ईयर में बहुत स्ट्रॉन्ग ग्रोथ देखने को मिल रहा है। सेगमेंट वाइज रेवेन्यू की बात करें तो यहाँ पे कॉर्पोरेट या wholesale banking, retail banking, treasury, other banking operation, इन सभी से रेवेन्यू जनरेट कर रहा है, जो कि यहाँ पे बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रोथ देखने को मिल रहा है। अगर हम लोग इसके स्टैंडअलोन रिजल्ट्स को कवर करें तो नंबर करोड़ में दिए गए हैं। इनकम है seventy seven hundred eleven point nine crore का, पिछले क्वार्टर में seven thousand thirteen point eight crore का और जून ट्वेंटी टू क्वार्टर में fifty seven hundred seventy four crore का इनकम हुआ था। Quarter on quarter year on year में तेजी देखने को मिल रहा है। Expenses forty six hundred ninety three crore का, पिछले क्वार्टर में forty five hundred eighty eight point eight crore का और जून ट्वेंटी टू क्वार्टर में thirty seven hundred twenty two crore का एक्सपेंस हुआ था, जो कि quarter on quarter year on year के एक्सपेंसेस भी इंक्रीज किया। जिसके बाद यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट है थ्री थाउजेंड एटीन करोड़ का, पिछले क्वार्टर में twenty four hundred twenty four crore का और जून ट्वेंटी टू क्वार्टर में टू थाउजेंड फिफ्टी वन करोड़ का यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में तेजी है। जिसके बाद यहाँ पे प्रोविजंस पे करना पड़ा इलेवन हंड्रेड नाइन्टी करोड़ का। Quarter on quarter year on year में बहुत ज़्यादा पे किया गया है, जिसके बाद यहाँ पे और प्लस यहाँ पे टैक्सेस भी बहुत ज़्यादा पे किया गया है सिक्स हंड्रेड फोर करोड़ का, देख सकते हैं quarter on quarter year on year में, जिसके कारण प्रॉफिट में थोड़ा सा इंपैक्ट पड़ा, जो कि यहाँ पे नेट प्रॉफिट निकल के आया है ट्वेल्व हंड्रेड ट्वेंटी फोर करोड़ का, पिछले क्वार्टर में इलेवन हंड्रेड थर्टी थ्री करोड़ का और जून ट्वेंटी टू क्वार्टर में सेवन हंड्रेड फिफ्टी सिक्स करोड़ का नेट प्रॉफिट है, जो कि quarter on quarter year on year में तेजी देखने को मिल रहा है।
ई पी एस कंपनी का अगर देखिएगा तो one point one four rupees का है, quarter on quarter year on year में तेजी देखने को मिल रहा है। अगर हम यहाँ पे देखिए इसका एन पी ए अगर देखें तो gross N P A percentage five point zero five percent का, तो ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग। यहाँ पे अगर देखिए तो June twenty two quarter nineteen point nine percent का एन पी ए था, बहुत ज़्यादा एन पी ए था। लेकिन यहाँ पे एन पी ए इस बार जो है बहुत ही स्ट्रॉन्ग डिक्रीज किया है, मतलब कि यहाँ पे रिड्यूस जिस तरह से कंपनी किया है एन पी ए को बहुत ही स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रहा है। तो आने वाले टाइम में हो सकता है और भी इसी तरह अगर मेंटेन करता है एन पी ए को रिड्यूस करती है तो एक बहुत पॉजिटिव साइन हो सकता है इस कंपनी के ग्रोथ के लिए। तो अब हम लोग जो है वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.